ए रुस्तर आप इसी को बढ़ते हैं ये माँ है बेरी देखे भई समयने की कोशिश की जिए अगर हम इने यहाँ रखते हैं तो दोसों की जिंदिगी को खत्रा पैदा हो सकता है इन्हें छूट का बेकर रोग लग चुका है इनकी सेहत के लिए और दोसों की जिंदिगी के ल मेरी दुनिया मेरी माँ से ही शुरू होती और मेरी माँ पर ही खत्म हो जाती मेरी परवरिश के लिए वो अकेली ओरत सारी दुनिया से लड़ती रही मुझे दूर पिलाती रही और खुद सख्मों का जहर बीती रही मेरी उंगरोस के चेरे पर चुरियां बनती गई वो मेर पढ़ लिखकर बढ़ान की मन सकूँ लेकिन उनके दाबों को करीद में के लिए बहर तकलीफ हर मुसीबत परदाश करती रही तजाने कमसे बेपार थे लेगर उसना मुझे कभी पता नहीं चलने दिया कहीं कोई इश्वर था जिसे सब पता था जो ये सब देख रहा था फिर भी चुपता थेरे थेरे सखम नासूर बगए और इश्वर देख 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 मा मुझे सब धाश नहीं होता बेदा मुझे मार क्यों नहीं दाथा भगवाद इसाब मोर मा तू जल्दी ठीक हो जाएगी अई श्राफ मुझे भाई साब भाई साब कर आएगे मेरे को नहीं मानूं इसस्टर क्या है इसस्टर मेरी भाब और तकलीफ में इतना तकलीफ का खयाल है तो सरकारी अस्पतल में क्यों लेकर आए मेरा बना कोते मुझे मुझे लुकते मिल जाएगी और तुझे भी मार डर कुछी मेरी मा उट से बहुत मांग रही थी ता मैं उसे बहुत दे सकता था ताहरा उनको जो बिमारी लग चुकी है उसका इलाज बहुत महेंग है अगर अपनी मा की जिंदगी चाहते हो तो वो इंजेक्शन ले आओ जिसे तुमारी मा के दर्द को चुटकारा मिल सके इंजेक्शन मेरी मा की जान बचा सकते थे लेकिन इंजेक्शनों के लिए चाहिए था पैसा बहुत सारा और बहुत चब जना तो तुम्हारे बड़े बापा की नौकरी दे सकती थी और ना ही मेरे आधर्श इधर दर्दबर्दाश्ट से बाहर होता जा रहा था और जिस दिन दर्दबर्दाश्ट की उस हद से गुजर गया जिसे माह कहते है, मेरा इश्वर मर गया और जब मेरा इश्वर मर गया, तो मुझ पर इंसान बनने की सिम्मेदारी भी नहीं रही और मैंने अपने हाधर, अपनी इंसानियत, अपना इमान बेज़कर तुम्हारे दुश्मनों से तुम्हारी जान का सौधा कर लिया मैं तुम्हारी मौत बढ़ कर रहे था लेकिल तुम मेरी सिंदगी बन गई मैंने कादिल को मार दिया, काजल मैंने कादिल को मार दिया